ना ही gelatin ना ही अगर अगर। आज मैं आपको एकदम नए और आसान तरीके से jelly बनाना बताऊंगी। इसे बनाना बहुत ही आसान है और मिनटों में बनाकर इस मज़ेदार jelly को आप एंजॉय कर सकते हैं। रेसिपी को देखने के लिए वीडियो को फुल वॉच करिएगा। हेलो फ्रेंड्स, Naaz Khan kitchen में आपका स्वागत है एक और नई रेसिपी के साथ। अगर वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो फ्रेंड्स, झटपट से मज़ेदार सी jelly बनाने के लिए एक बड़ा सा बर्तन लेंगे और इसमें हम लेंगे 1.5 कप पानी। और पानी लेने के बाद इसमें हम डालेंगे 1/4 कप कॉर्नफ्लोर, क्योंकि इस मज़ेदार jelly को हम कॉर्नफ्लोर से बनाने वाले हैं। अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा रेड फूड कलर और डालकर अच्छी तरह से पहले मिक्स कर देंगे। तो पहले मिक्स करेंगे, फिर हम इसे गैस पर रख देंगे। तो देखिए अच्छे से ये मिक्स हो गया है। अब हमने यहाँ पर गैस पर रख दिया है और गैस की फ्लेम हमने मीडियम हाई रखी है। हाई फ्लेम पर नहीं बनाएंगे हम, इसे मीडियम हाई फ्लेम पर ही jelly को बनाएंगे और बीच-बीच में गैस की फ्लेम बिल्कुल स्लो करते जाएंगे। तो देखिए हम बराबर इसे चला रहे हैं क्योंकि हमने इसमें कॉर्नफ्लोर डाला है तो इसका कलर आप देखिए चेंज होने लगा है और साथ में ही गाढ़ा भी होने लगा है ये। तो हम इसमें डाल रहे हैं 1/3 कप चीनी। तो चीनी को भी थोड़ा-थोड़ा करते हुए डाल रहे हैं और बराबर मिक्स करते जाएंगे। तो आपको हाथ नहीं रोकना है, कंटिन्यूसली इसी तरह से चलाते रहना है। तो देखें आप अच्छे से जब ये गाढ़ा हो गया है ना, तो हमें इसे अभी और पकाना है क्योंकि हम इसे थोड़ा और अभी गाढ़ा करेंगे। तो बराबर चलाते रहेंगे क्योंकि कॉर्नफ्लोर का कच्चापन जब तक जाता नहीं है जब तक हमें इसे पकाते रहना है। अब यहाँ 2 चम्मच हमने जमा हुआ बटर डाला है। अगर आपके पास मेल्ट हो बटर तो आप 4 से 5 चम्मच डाल दीजिएगा। ये थोड़ा जमा हुआ है तो इसलिए आपको सही से समझ में नहीं आ रहा होगा। आपको बटर इसमें अच्छे से डाल देना है और डालकर बराबर मिक्स करते जाना है। तो बटर इसी में अच्छे से मेल्ट हो जाएगा। बराबर चलाते रहेंगे और जैसे ही हम चलाते जा रहे हैं आप देखेंगे कलर कितना अच्छा इसका आ चुका है और अच्छी खासी कंसिस्टेंसी देखें आप गाढ़ी हो चुकी है। फ्रेंड्स, आप लोग को वीडियो पूरा देखना है और ध्यान से देखना है, कहीं से आप स्किप मत करिएगा। अगर आप आधा अधूरा वीडियो देखकर jelly बनाएंगे तो आपकी jelly गड़बड़ हो सकती है। आपको पहले वीडियो को फुल वॉच करना है, फिर आपको इस रेसिपी को ट्राई करना है। तो यहाँ देखिए अच्छे से गाढ़ी हो चुकी है, अच्छे से हमने पका लिया है। तो हम इसे स्लो फ्लेम पर इसी तरह से छोड़कर रखते हैं जब तक हम बर्तन को ग्रीस करेंगे, जिस बर्तन में हमें jelly को सेट करना है।
तो jelly को सेट करने के लिए इस तरह का मैंने फैला हुआ बर्तन लिया है। आपके पास जो भी बर्तन हो आप उसमें सेट कर सकते हैं, कोई भी मोल्ड हो आप वो भी ले सकते हैं। और अच्छे से देखिए मैंने इसे घी से ग्रीस करा है। और मैंने यहाँ फैला हुआ बर्तन इसलिए लिया है क्योंकि हम jelly को स्ट्रिप्स में बनाएंगे, तो यहाँ मैंने फैला हुआ बर्तन लिया है। आपको जैसा भी डिज़ाइन देना हो आप बना सकते हैं jelly को उसी तरह से। तो देखिए बैटर बिल्कुल रेडी हो गया है jelly का हमारा। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ करेंगे और फटाफट से हम इसमें डालते जाएंगे ताकि ये सेट हो जाए। ज़्यादा देर आप अगर इसे ठंडा होने देंगे ना तो ये सेट होने लगेगा बर्तन में ही, इसलिए फ़ौरन ही आप बर्तन को ग्रीस कर कर पहले ही रखिएगा ताकि ये फ़ौरन ही आप जैसे ही डालें तो ये सेट हो जाए। तो देखिए मैंने फैले हुए बर्तन में डाला है और इस तरह से पूरी तरफ हम इसको फैला देंगे और बाकी की जो बची हुई jelly है उसे हम अलग बर्तन में सेट करने के लिए रख देंगे। तो अगर आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आप लोग वीडियो तो फुल वॉच कर लेते हैं, लाइक और सब्सक्राइब नहीं करते हैं। आप लोग से हम्बल रिक्वेस्ट है, वीडियो देखने के बाद लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, ये बिल्कुल फ्री होता है। तो देखिए jelly को अच्छे से हमने सेट कर दिया है और टैप कर दिया है। अब बाकी का जो बची हुई jelly है हम इसमें सेट कर देते हैं। यहाँ मेरे पास केक सेट करने वाला टिन है, तो आप कोई भी बर्तन ले सकते हैं। देखिए दोनों में ही मैंने jelly को सेट होने के लिए रख दिया है। थोड़ी देर ही रखेंगे और अब फ़ौरन ही ये सेट हो जाती है। तो देखिए ये सेट होती हुई नज़र आ रही है। तो यहाँ मैं आपको कट करके दिखा देती हूँ। देखिए कितनी आसानी से ये कट भी हो गई है और देखिए कितनी अच्छी ये स्ट्रिप्स में मैंने इसे बना रही हूँ। तो यहाँ मैं आपको उठाकर भी चेक कर कर दिखाऊंगी। देखिए कितनी अच्छी ये बनकर तैयार हुई है। देखिए बहुत ही आसानी से बन जाती है और झटपट से सेट भी हो जाती है। तो फ्रेंड्स थोड़ा सा हम इसे ड्राई करेंगे। तो ड्राई करने के लिए देखिए यहाँ मैंने आइसिंग शुगर ली है, इसे डाल देंगे, इसमें हम डालते जाएंगे। और देखिए हम आपको दिखा रहे हैं, ये देखिए कितनी अच्छे से बन रही है और कितनी आसानी से निकल रही है। तो सभी में हम आइसिंग शुगर लगाएंगे, तो इसे हम अलग रखते जाते हैं। आप चाहें तो इसे वैसे भी खा सकते हैं, जिस तरह से देखिए मैं आपको कट करके दिखा रही हूँ, आप ऐसे भी इसे खा सकते हैं। चाहें तो आइसिंग शुगर में भी कोट कर सकते हैं। तो यहाँ मैं आपको दोनों ही तरीके बताऊंगी। ये देखिए कितनी आसानी से निकल रहा है और कितने अच्छे से ये हमारी jelly सेट होकर तैयार हुई है। और इस मज़ेदार jelly को हमने बिना gelatin के, बिना अगर अगर के बनाया है। देखिए कितनी आसानी से निकल रही है और कितनी अच्छी हमारी स्ट्रिप्स में ये jelly बनकर तैयार हुई है। फ्रेंड्स हम लोग जो मार्केट से jelly लाते हैं वो बहुत कम क्वांटिटी में निकलती है और अगर आप इस तरह से घर पर jelly बनाएंगे तो काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में बना सकते हैं। और आपने देखा घर पर jelly बनाना बहुत ही आसान है।
और सिर्फ 10 मिनट में आप झटपट से ये मज़ेदार jelly बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। देखिए कितनी अच्छी बनकर तैयार हुई है। यहाँ मैं दिखा रही हूँ आपको अच्छे से, देखिए ये स्ट्रेच भी हो रही है। तो यहाँ मैंने थोड़ी सी jelly को आइसिंग शुगर में कोट कर लिया है और बाकी की इस तरह से ही मैंने रखी है। तो आपको जैसा मन चाहे आप बनाकर एंजॉय कर सकते हैं, ये आपकी मर्ज़ी है। और आप देखेंगे थोड़े से ही कॉर्नफ्लोर में बहुत ही मज़ेदार सी ये jelly बनकर तैयार हुई है और टेस्ट में ये बिल्कुल भी आपको अलग नहीं लगेगी। जिस तरह की jelly हम मार्केट से लाते हैं आपको ये बिल्कुल वैसी ही लगेगी। और फ्रेंड्स, अगर आपको jelly में किसी तरह का फ्लेवर पसंद हो तो आप इसमें कोई भी फ्लेवर डाल सकते हैं, जैसे कि स्ट्रॉबेरी फ्लेवर डाल दीजिए, पाइनएप्पल डाल दीजिए, जो भी आपको पसंद हो आप डालकर jelly को उसी फ्लेवर में बना सकते हैं। तो देखिए क्या ज़बरदस्त हमारी jelly बनी है। तो आप भी इस jelly को एक बार ज़रूर ट्राई करें। उम्मीद है आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही फैमिली और फ्रेंड्स में भी ज़रूर शेयर करें। कमेंट में ज़रूर बताएं आपको मेरी homemade jelly की रेसिपी कैसी लगी।